नमस्कार खबर हर्याना प्रदेश की शान में आपका स्वागत पेश करते हैं आज की खबर बहादुरगर शहर के शहीद भगत सिंग पाक में सोंवार को इनसो के राष्ट्रिया अध्यक्ष दिग्विजे सिंग चौटाला के बहादुरगर शहर में पहुचने पर फूल मालाओ वर ढूल नगाडों के साथ चोरदार स्वागत किया वहीं इस कार्यक्रम में हजारों युवाओं ने अपनी मौजूगी दर्च कराई बहादुरगर में इनसो के राष्ट्रिया अध्यक्ष दिग्विजे सिंग चौटाला ने मंच से संबोधित करते हुए कहा कि हमारी सरकार बनने के बाद किसानों के कर्च माफ किये जाएंगे वहीं गरीब लड़की की शादी पर कन्यादान के रूप में पांच लाख रूपे की सहायता राशी दी भी जाएगी और युवाओं को दो लाख सरकारी नौकरी भी दी जाएगी जिला अध्यक्ष कर्मवीर राठी और रितेश चिकारा के आवहान पर भी बहादुरगड के युवाओं ने इंसो के कार्यक्रम में भागेदारी भी दर्च कर आई कार्यक्रम के बाद कर्मवीर राठी जिला अध्यक्ष इनेलो पार्टी ने अपने कार्याले पर खबर हर् बनीगी वहीं पत्रकारों के सवाल पूछे जाने पर इंसो के राष्ट्री या अध्यक्ष दिग्विजे चौटाला वा कर्मवीर राठीनी का कहना है कि जाए ऐसी सरकार को लाया जाए जो रोजगार के अफसरते हैं और पानी पहुंचाए और पुषाल हरी है जिसमें ये कास्टिजिम के नारे ना इसमें द्रह्म के नारे नाव चात्रिस बिरादरी का भाई प्रदेश का निवास उन्हें हरियाना में स्ताफित हो तब ही होगा सब्सक्राइब इसका मतलब यह किता है कि आने वाड़ा समय कि जो हमें नेत तो मिला है दुशन जी की अगवाई के अंदर युहाओं पुर दिवाद वह एक ऐसी अगर आगे मजबूत हो जोना सिफाही सात में मजबूत है इसका में अगरे परदीव देशवाल जी भी आई हुए थे और हम तो हम तो इंडिनेश्वाल पर दिला गया दैस्वाले के नाते हर कारिकरम में बोसिश करते हैं कि जादा से जादा अच्छा कारिकरम ने और आज प अपने आप में नारा दिया था कि हम महाई बता देंगे बेलोजगार और लोजगार देंगे आज दो रोजगार देने की बजाया जोना इवा सड़कों कर पुज़त पटक रहा है तो बीजेवी सरकार जब से आई है आज तक जोना डेली वेजिस पर लगा रहे हैं उनका य इसलिए आप पूरे हरायने तराही तराही मजीब अगर वीवा अपने आपको ठगार बहुत जादा पहस्ता है तो जोगना हमने वोग किया है और एसमयल मा मिलने के मापाणी आने के उस पे पर मिच्छा जी तो अर्याने में आने की कह लिए है अर्याना तो छोड़ो बाद झाल